Net zero क्या है? विज्ञान है, तकनीक है। नमस्कार, मैं हूं Sikta Deo. तो आज Climate Explainers में हम समझेंगे Net zero का मतलब क्या होता है। Net zero को यहाँ इस काम के लिए अब समझने की जरूरत है। सरल शब्द है, चलिए समझाते हैं। एक तरफ हम ग्रीन हाउस गैस वातावरण में छोड़ रहे हैं, वहीं इन गैस को कम करने के लिए कदम भी उठा रहे हैं। इस बैलेंस को बनाकर रखना Net zero कहलाता है। वैज्ञानिक कह रहे हैं कि पृथ्वी के तापमान की एक सीमा यानी कि एक लिमिट तय है और ये लिमिट है एक दशमलव पाँच डिग्री। इसके लिए कार्बन बजट भी तय है, यानी हम कितना कार्बन डाइऑक्साइड वातावरण में छोड़ सकते हैं। साइंटिस्ट के मुताबिक हम वातावरण में दो सौ साठ गीगाटन कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ सकते हैं, लेकिन ये पाया गया है कि इस वक्त पूरी दुनिया चालीस गीगाटन कार्बन डाइऑक्साइड हर साल वातावरण में छोड़ रही है। यानी यही रफ्तार रही तो हम अपना कार्बन बजट छह साल में खत्म कर देंगे और तापमान एक दशमलव पाँच डिग्री के पार चला जाएगा, यानी दो हज़ार उनतीस तक कार्बन बजट खत्म हो जाएगा। इसीलिए हर देश को Net zero की तरफ कदम उठाने होंगे ताकि ग्रीन हाउस गैस का बैलेंस बना रहे। पहला कदम ये हो सकता है कि फॉसिल फ्यूल्स जैसे कि कोयले, तेल, गैस के इस्तेमाल को कम करना होगा, जिससे ग्रीन हाउस गैस वातावरण में कम हो सके। वहीं सोलर और विंड एनर्जी को ज्यादा अपनाने की जरूरत होगी। दूसरा ये हो सकता है कि ग्रीन हाउस गैस को वातावरण से कम करने के लिए रास्ते ढूंढने होंगे, जैसे कि हमारे जंगलों के दायरे बढ़ाने होंगे। एक नई तकनीक पर भी काम हो रहा है जो महंगा जरूर है लेकिन कारगर। वातावरण से कार्बन डाइऑक्साइड को कैप्चर करके उनको जमीन के नीचे स्टोर करने की तकनीक। उधर दो हज़ार पंद्रह में कई देशों ने Paris climate change agreement sign किया था। हर देश ने अपने लिए एक टारगेट रखा कि कैसे और कब तक वो Net zero तक पहुंचेंगे। अमेरिका दुनिया में दूसरा ऐसा देश है जो सबसे ज्यादा ग्रीन हाउस गैस छोड़ रहा है। अमेरिका का टारगेट साल दो हज़ार पचास है। चीन और रूस दुनिया के पहले और पांचवें नंबर पर आते हैं। इनका Net zero का टारगेट साल दो हज़ार साठ है। दुनिया भर को तेल देने वाले देश सऊदी अरब ने दो हज़ार साठ का ही टारगेट रखा है। वैसे भारत का नंबर चौथा है और भारत का टारगेट साल दो हज़ार सत्तर है। आपको वैसे यहाँ ये भी बता दें कि ये सब एक शपथ भर है, इसकी कोई कानूनी बाध्यता नहीं, यानी कि कोई लीगैलिटी नहीं है। लेकिन साइंटिस्ट कह रहे हैं कि इसे सख्ती से लागू करना इस वक्त की सबसे बड़ी जरूरत है। वैसे बहस उत्तर और दक्षिण की भी हो गई है, यानी विकसित देश बनाम विकासशील देश। अमेरिका, यूरोप कह रहे हैं कि Net zero के लिए सबका टारगेट साल दो हज़ार पचास के अंदर होना चाहिए, लेकिन भारत जैसे विकासशील देशों के लिए एक बड़ी चुनौती है। रिन्यूएबल ग्रीन एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर, नई ग्रीन तकनीक आदि के लिए ज्यादा आर्थिक मदद की जरूरत होगी। इतना पैसा भारत जैसे देशों के पास नहीं है। जंगलों के दायरे बढ़ाने के लिए और ज्यादा जमीन और ज्यादा पानी की जरूरत होगी। ये चुनौतियां विकासशील देशों के लिए बहुत बड़ी हैं। Net zero एक बड़ा लक्ष्य है जिसे हर देश को लागू करना होगा, लेकिन हकीकत तो ये है कि जिन विकसित देशों की जिम्मेदारी इसे रोकने की बनती है, वो आर्थिक तौर पर कमजोर देशों पर इसे थोप रहे हैं। हमने तो पहले ही बताया था, Climate Change इतिहास, राजनीति, तकनीक, अर्थव्यवस्था पर निर्भर तो है ही, लेकिन इस वक्त सहयोग भी चाहिए। दक्षिण को उत्तर का, पूर्व को पश्चिम का, विकासशील देशों को विकसित देशों का। नमस्कार।